आदिवासी मूलवासी सभ्यता, संस्कृति और विरासत झारखंडियों की पहचान है। ये संस्कृति लोगों को आपस में जोड़ कर रखती है और जिंदगी में खुशियों की लहर भी लाती है। JAMSHEDPUR के गोपाल मैदान में झारखंडवासी एकता मंच ने शानदार TUSU MELE का आयोजन किया। यहाँ सूबे के सबसे बड़ी इनामी राशि वाली विशाल TUSU MELE में KOLHAN के तीनों जिलों से आए लोगों ने शिरकत की। सूबे के अलावा पड़ोसी राज्यों से भी लोग TUSU MELA का आनंद उठाने पहुंचे। TUSU MELE में ढोल, धमसा, मांदर की थाप और टूसू गीत नृत्य से गूंज रहा था। मेले में सुदूर इलाकों से पहुंचे प्रतिभागी टूसू देवी की भव्य प्रतिमा और 150 फीट ऊंची चौड़ल के साथ पहुंचे थे। इस मेले में झारखंड की सदियों पुरानी सभ्यता संस्कृति की पहचान की झलक दिखाई गई। इस मेले का मकसद झारखंडी सभ्यता संस्कृति को सहेज कर रखना है। झारखंडियों की तरक्की के साथ लोग अपनी संस्कृति और विरासत को बचाने की कोशिश कर सकें। विशाल TUSU MELE में पूर्व स्पीकर देवेंद्र नाथ चंपिया, सांसद विद्युत वरण महतो, पूर्व सांसद शैलेंद्र महतो और विधायक बन्ना गुप्ता मौजूद रहे। झारखंडवासी एकता मंच के संरक्षक आस्तिक महतो ने कहा कि मेले में लोक संस्कृति की झलक मिलती है।
हमारा सबसे बड़ा अगर इसका कोई श्रेय है तो हमारा वीर शहीद सुनील महतो जी जो हमारे सांसद थे, उनकी एक सोच था कि झारखंड तो हो चुका है, लेकिन हमारा परंपरा, हमारा संस्कृत, JAMSHEDPUR के छोटा भारत है। इस हर राज्य से लोग यहाँ आते हैं अपना रोजी रोजगार के लिए, तो कम से कम झारखंड राज्य जो हुआ इसका भाषा संस्कृति लोग कैसे जाने, इसीलिए उन्होंने ऐसा एक जगह चुना जहाँ JAMSHEDPUR रिगल मैदान। आज धीरे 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 14 साल में हमारे लोग तो जागा और संस्कृति के प्रति जागरूक भी हुआ। साथ में सबसे बड़ा जो सहयोग है जो आपका प्रचार प्रसार का, ये बहुत हमें हेल्प किया है। इसके लिए तो मैं आप तमाम लोगों को हेल्प कर धन्यवाद दूंगा कि आपने हमारे यहाँ झारखंड के संस्कृति को बचाने और प्रचार के लिए बहुत मेहनत की और दूर दूर तक गया है।
करने का पीछे क्या है?
सिर्फ इसलिए कि हमारा संस्कृति जाने लोग, क्योंकि ये जंगल में, नदी में, तालाब में, खेतों में होता था। टुसु क्या है, टुसु क्या होता है, तो हम खेती में नाचते थे, नदी किनारे नाचते थे, तालाब किनारे नाचते थे, गाते थे, घर चले जाते थे। लेकिन आज 14 साल में आज लोग जान गए कि ये बहुत बहुत ही सब और यहाँ के सांस्कारिक लोग हैं जो आता है, एंजॉय करता है, अपना पर्व त्योहार मनाते हैं और चले जाते हैं।
वहीं JAMSHEDPUR के बीजेपी सांसद विद्युत वरण महतो ने विवादित बयान दिया है। महतो ने कहा कि टाटा स्टील कोई खेत की मूली है, अगर जरूरत पड़ी तो संस्कृति बचाने के लिए लोग हथियार उठाने को तैयार हैं।
निर्माण इसलिए इसका अलंकार को जिंदा रखना हम लोग का दायित्व है, कर्तव्य है और हम लोग आगे बढ़ा के ले जाएंगे। टाटा स्टील कौन खेत का मूला है, अगर उस तरह का अगर झारखंड की परंपरा संस्कृति पर आघात करने लगेगा तो झारखंडी जो आज शैलेंद्र महतो, विद्युत महतो और भी हमारे भाई लोग खड़े हैं, ऐसा एमपी एमएलए बहुत बार आते जाते रहेंगे, लेकिन ऐसा दरकार हुआ तो फिर हथियार उठेगा और इस परंपरा और राज का हिफाजत करने के लिए कुछ भी करना पड़े हम लोग करेंगे, लेकिन झारखंड की परंपरा को मिटने नहीं देंगे।
TUSU MELA झारखंड की संस्कृति की पहचान है। इसमें लोग परंपरा के साथ अपनी संस्कृति का उत्सव मनाते हैं। ऐसे खुशी के माहौल में बीजेपी सांसद विद्युत वरण महतो को विवादित बयान देने से बचना चाहिए। Punjab Kesari टीवी के लिए JAMSHEDPUR से इंद्रजीत की रिपोर्ट।